नमस्ते दोस्तो मैं हूँ तरुन सोनकर और आज हम देखेंगे delivery order पर market order और stop loss order एक साथ कैसे लगाते हैं तो दोस्तो बीना किसी देरी के आज का वीडियो समस्ते हैं दोस्तो dashboard हमारा इस प्रकार का दिखता है अब नॉर्मली सर्च बार में जाएंगे यहाँ से कोई भी stock select करेंगे सब्पोस मैं SBI select करता हूँ अब मैं buy की ओर slide कर देता हूँ उसके बाद हमको इस प्रकार का interface देखने को मिलेगा नॉर्मली यहाँ आपको market order पर click करना है और अगर आप limit order select करना चाहते हैं तो आप limit order भी select कर सकते हैं और quantity आप अपने fund के हिसाब से decide करेंगे अब दोस्तो नीचे advance order का option नजर आ रहा होगा advance order को click करेंगे तो हमको इस प्रकार का interface देखने को मिलेगा अब नॉर्मली दोस्तो आपको stop loss को click करना है stop loss को click करेंगे तो हमको दो option दिखेगा normal order और trailing order पहले हम normal order को देखते हैं normal order को click करेंगे और यहाँ आप जो price में loss book करना चाहते हैं उस price को यहाँ tap कर देंगे माल लो मैं market price से 10 रुपए नीचे पर अपने loss book करना चाहता हूँ तो simply यहाँ market price से 10 रुपए कम पर अपने order लगा दूँगा और confirm की और slide कर दूँगा एक बार और confirm करेंगे तो हमारा order और stop loss order एक साथ market में place हो जाएगा अब देखते हैं दोस्तो trailing order trailing order को click करेंगे तो यहाँ हमको दो option देखने को मिलेगा पहला है market stop loss trailing order इसमें क्या होगा market price में हमारा order ट्रेल होगा दोस्तो जैसे की हमें 5 रुपए का loss चाहिए हम यहाँ spread में 5 रुपए tap कर देंगे तो देखें दोस्तो यहाँ stop loss trigger price हमारा show कर रहा है मतलब कि इस price में आने पर हमारा order market में sale हो जाएगा अब दोस्तो simply confirm की और slide कर देना है एक बार और confirm करेंगे तो हमारा order और stop loss order market में एक साथ place हो जाएगा trailing order में ही हमारा दूसरा option है दोस्तो when price reaches order इसका मतलब होता है दोस्तो आपको एक price decide करना होता है और यहाँ आपको अपना loss book करना होता है जैसे अभी मैंने यहाँ पर price डाल दिया है 380 रुपय पर और 380 के बाद हमें 5 रुपय का loss लेना है तो मैंने spread में डाल दिया 5 रुपय तो हमारा stop loss टियार price बन गया 375 रुपय मतलब कि 200 मार्केट में volatility बहुत होता है हम जो price में exit होना चाहते हैं उस price में exit नहीं हो पाते लेकिन आप इस stop loss order के use करके आप अपने price में exit हो सकते हैं अब आप दोस्तों simply confirm your slide कर देंगे और आपका order और stop loss order मार्केट में एक साथ place हो जाएगा और हाँ दोस्तों अगर आप free में कोटक से अपना dmit account ओपन करवाना चाहते हो तो इस screen पर दिखाए गया नंबर पर आप contact करके अपना dmit account ओपन करवा सकते हो झाल